रॉकेट में लटका कर मारे हमास की नो कमांडर जंग जीतना है तो जंग डी बन जाओ फरिष्टे की जगा शैतान बन जाओ युद्ध की ये कहावद गाजा पट्टी में हकीकत बन चुकी है पिछले 36 घंटे में गाजा युद्ध फूरी तरह से बदल गया है हालात ये हो गए हैं गाजा सिटी के अल एहली अरब सिटी हॉस्पिटल पर हुए भ्यानक रॉकेट हमले में 500 से ज्यादा फिलिस्तीनी और हमास के लोग मारे गए हैं इस हमले की खौपनाक और दर्दनाक तस्वीरों ने पूरे मुस्लिम वर्ल्ड में कोहराम बचा दिया है इरान, लिबनान, सीरिया, मिस्र, सौधी अरब, जॉर्डन जैसे देशों ने पूरे यॉरप और पच्चिमी देशों को चिताबनी दे दी है कि इसराइल को मुस्लिम देशों की सेनाएं मिलकर तबहा कर देंगी कि अब मुस्लिम सेनाएं इसराइल और अमेरिका को रौंद कर रख देंगी हम आपको आगे बताने जा रहे हैं कि इसराइल की राजधानी तेलवीव में अमेरिका के राजधपती बाइडन ने इसराइली प्रधान मंत्री बैनियमिन नेतनियाहू से क्या खूपिया वादा किया है और बाईस अरब देशों से जंग करने के लिए अमेरिका ने आखरी मौके पर 500 आपरेशन शुरू कर दिया है पानसो की मौत का बदला जंग में उत्री मुस्लिम सेना मजब आण उनास ऑटेरी मौके ऑच जे लिए प्रात करने है लियतवक्टफ एदालादू वलितकिफ ऐधी अम्मा इस्राइल साथ अक्तूबर से अब तक गाज़ा पट्टी में हमास और उसके समर्थपों से जुड़ी 25 हजार से ज्यादा इमारतों को तबहा कर चुका है लेकिन वहीं दूसरी तरफ हमास के लड़ाके दक्षनी गाजा की तरफ से और लिबनान में मौजूद हिस्गुल्ला के लड़ाके उत्तरी लिबनान की तरफ से लगतार, रॉकेट, मौटार और अंटी टैंक मिजाइलों से इस्राइली सेना पर तीके हमले कर रहे हैं वहीं दूसरी तरफ इस्राइल की IDF यानी इस्राइल डिफेंस पोर्सिस दावा कर रही हैं कि उन्हों ने हमास और हिस्गुल्ला के तीन हजार अड़े तबा कर दी हैं इस खबर पर पूरी डीटेल जानने से पहले आप ये जान लीजिए कि गाजा सिटी के अल एहली अरब सिटी हॉस्पिटल पर हुए रॉकेट हमले में 500 से ज्यादा लोगों की मौत के बाद इस्राइल क्या कर रहा है और हमास हिस्पुला और अरब अगले बड़े और घातक हमले के लिए क्या करने जा रहे हैं हुफिया खबरों के मताबर लिबनान हमास और हिस्पुला के 25465 लडाके इस्राइल से आर पार की जंग करने जा रहे हैं उफिया रिपोर्ट के मताबिक हमास के 25,000 लडाकों ने उत्री गाजा में इसराइल के आईडियेफ के खिलाफ जबर्दस जंग की तैयारी पूरी कर ली है उत्री गाजा से इसराइल के चितावनी के बाद से 10 लाग फिलिस्तीनी और हमास समर तक भाग चुके हैं खाली हो चुके उत्तरी गाजा में हमास बेसबरी से इसराइल के जमीनी हमले का इंतजार कर रही है खबर आ रही है कि हमास के पास रूस की आंटी टैंक मिसाइले और रॉकेट आ चुके हैं खबर ये भी आ रही है कि एरान ने हमास को हजारों की तादाद में रॉकेट, कम दूरी की मिसाइलें और भारी संख्या में ड्रोन दे दी हैं। वहीं दूसरी तरफ स्पेशल फोसिस की तरह लड़ने वाले हिस्बुल्ला के 45,000 लड़ाकों को इसराइल पर किसी भी वक बड़ा हमला करने के लिए तयार रहने को कहा गया है। पान्सो की मौत का बदला, जंग में उतरी, मुस्लिम सेना। तबगों न कोनन, अज़कानी के नक जड़ी फुरू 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 कारब कोने, कसी नहीं पूने जूरू इना। इसराइल भी जानता है कि 57 मुस्लिम देशों से उसे जंग में सामना करना पड़ सकता है। हम आपको बताते कि इसराइल हमास की जंग में अब तक 46,000 से ज्यादा लोगों की मौत हो चुकी है। गाजा पट्टी में फिलिस्तीन और हमास के समर्थों को पर इसराइल यमराज बनका तूट पड़ा है। पुत्री गाजा से 10 लाग फिलिस्तीनी और हमास के लोग 14 किलोमीटर दूर दक्षणी गाजा की तरफ भाग गये हैं। इसराइल बहुती चालाकी से गाजा युट कर रहा है। अब इसे ऐसे समझ सकते हैं कि इसराइली सेना हमास को एक हाथ में बम दिखा कर दूसरे हाथ से पकड़े तमंचे से मार रही है। अब हम आपको बताने जा रहे हैं कि 7 अक्तूबर के बाद से हमास के कितने कमांडरों को इसराइल के IDF हवाई हमलों में मार दोगी है। इसराइल के IDF के दावों के मताबिक इसराइली सेना ने दो और हमास कमांडरों को धेर कर दिया है। इसराइली सेना ने हमास के दो बड़े कमांडरों को मार गिराया। इसके अलावा हमास के टॉप कमांडर बिलाल अलकद्रा इसराइल हमले में मारा गया है। बिलाल दक्षिनी खान यूनिस बटालियन में नहवा बल का टॉप कमांडर था। वहीं साथ अक्तूबर को इसराइल पर हुए हमले को लीड करने वाले कमांडर अली कादी को भी इसराइली सेना मार चुकी है अली कादी को मानने का काम इसराइल की इंटर्नल इंटेलिजन्स एजनसी शिन बेट ने किया है इसी तरह हमास का एर फोर्स हेड मुराद अबु मुराद भी इसराइली हमले में मारा जा चुका है इसराइली फोर्स इसलामिक जिहाद हेड़कोर्टर को भी एर स्ट्राइक में धोस्त कर चुकी है इसराइल सेना गाजा में हमास के 3,000 अड़ों को तबा कर चुकी है गाजा सिटी के अल-एहली अरब सिटी हॉस्पिटल पर रॉकिट से हमला इसराइल ने किया या फिलिस्तीन इस्लामिक जिहाद के लड़ाकों ने लेकिन इतना दह है कि अस्पिताल पर हुए हमले में 500 लोगों की मौत के बाद अब अरब युद्ध बनाम यूरप युद्ध हो चुका है हमास के साथ एरान और हिजबुला जबरदस तरीके से साथ दे रहे हैं इसराइल भी जानता है कि एरान के 5,75,000 सैनिकों से जंग करना जरा भी आसान नहीं है इसराइल के पास सिर्फ 1,73,000 सैनिक है इसराइल की 4,65,000 की रिजब फोस को जोड़ कर भी इसराइल एरान के आसपास नहीं टिकता है अब देखना होगा कि गाज़ा सिटी के अल-एहली अरब सिटी हॉस्पिटल में मारे गए 500 से ज्यादा लोगों की मौत का बदला इरान, हिजबुला और हमास कैसे लेते हैं